Hello everyone, welcome to TradeClue. तो यहाँ आप देख सकते हो TradeClue की वेबसाइट, और TradeClue की वेबसाइट पे आने के बाद आप स्क्रॉल करके एक डेमो सब्सक्रिप्शन भी ले सकते हो विथ न्यू रजिस्ट्रेशन। तो यहाँ पे जैसे ही आप क्लिक करोगे तो वो आपको एक लॉगिन पेज पे ले जाएगा, जहाँ पे आप अपने यूज़र क्रेडेंशियल्स डाल सकते हैं और एक डेमो सब्सक्रिप्शन स्टार्ट कर सकते हैं फॉर TradeClue. एक बार आपका डेमो सब्सक्रिप्शन आपने डिटेल भर दिया, सबमिट कर दिया, उसके बाद आप लॉगिन पेज पे जाके TradeClue में लॉगिन कर सकते हैं। वेल, उसके साथ साथ और भी इम्पोर्टेंट चीज़ है, जैसे ही आप TradeClue पे आते हो आप सब्सक्रिप्शन प्लान्स भी देख सकते हो, फीचर्स भी देख सकते हो और लॉगिन भी कर सकते हो यहीं से। सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है कि यहाँ से ही आप WhatsApp से भी हमें जुड़ सकते हो और साथ ही में अगर कोई इशू है तो आप WhatsApp पे या मेल के द्वारा आप एक support टीम से डायरेक्टली वन पॉइंट कॉन्टैक्ट कर सकते हो, जहाँ पे आपकी इश्यूज़ हम ज़्यादातर with in two to three hours में सॉल्व कर देते हैं। वेल, अब आ जाते हैं कि जैसे ही आपने TradeClue का लॉगिन बना लिया तो आप यहाँ से लॉगिन कर सकते हैं और लॉगिन करने के बाद यहाँ पे आप जब डिटेल डाल देंगे और लॉगिन करने के बाद आपको कुछ इस तरह से स्क्रीन दिखेगी। तो यहाँ पे मैं लॉगिन कर लेता हूँ और लॉगिन करने के बाद आपको इस तरह से एक trading चार्टिंग टूल दिखेगा और राइट साइड में आपको पैनल दिखेगा। अब जैसे ही आप लॉगिन करते हो और अगर आप WhatsApp से जुड़े हुए नहीं हो तो आपको एक पॉपअप साइन मिल जाएगा जहां से आप फिर से WhatsApp में जुड़ सकते हो। वेल, WhatsApp पे क्यों प्रेशर दिया जा रहा है, क्योंकि सारे लाइव अलर्ट्स और सारे वेबिनार के अपडेट्स हम WhatsApp में डालते हैं, क्योंकि आज आजकल सब लोग WhatsApp पे आ, तुरंत कनेक्ट हो जाते हैं इसी वजह से। और वहाँ पे आपको कोई भी इशू होता है तो आप एडमिन को डायरेक्टली मैसेज भी कर सकते हैं कि आ, मेरा TradeClue चल नहीं रहा है या कुछ इशू आ गया है, कि मुझे कुछ कंसल्टिंग चाहिए या तुरंत support चाहिए। तो WhatsApp से आपको देखना है कि आप WhatsApp में कंपलसरी ऐड हो जाओ ताकि आपके सारे इश्यूज़ हम टाइम टू टाइम सॉल्व कर सकें। और मेनली मैंने जैसे कहा कि सारे टाइमली अपडेट्स आपको WhatsApp पे भी मिलते हैं। वेल, तो यहाँ से हमने TradeClue WhatsApp ज्वाइन कर लिया। अब आ जाते हैं <clears throat> कोर चार्टिंग टूल पे। अब लेफ़्ट साइड आप देख सकते हो कि ये बेसिकली चार्टिंग टूल है जहाँ पे आप कोई भी सिंबल डाल के आ, उसका एनालिसिस कर सकते हो। हाल फिलहाल यहाँ पे nifty का चार्ट लगा हुआ है और nifty के चार्ट में वन वे सेलिंग आई हुई है और अभी मार्केट ऑलरेडी लाइव है तो लाइव टिक भी आपको यहाँ पे दिख रहा है। उसके साथ साथ आप ये टाइम फ्रेम भी चेंज कर सकते हो। अगर आपको तीन मिनट का चार्ट चाहिए, पाँच मिनट का चाहिए, पंद्रह मिनट का चाहिए, हाफ एन आवर का चाहिए, तो उस हिसाब से आप टाइम फ्रेम भी यहाँ पे चेंज कर सकते हो। अगर आपको इंडेक्स में ट्रेड करना है तो आप nifty यहाँ पे सिंबल दिए हुए हैं और banknifty तुरंत आपने banknifty ट्रैप क्लिक किया तो आपको banknifty का चार्ट आ जाता है। और उसके साथ साथ अगर आपको कोई स्टॉक का चार्ट देखना है तो आप यहाँ पे वॉच लिस्ट में आपका स्टॉक डाल सकते हो। फॉर एग्जांपल अगर मैंने डाला रिलायंस तो यहाँ पे रिलायंस आ जाता है और आपको रिलायंस बुलिश या बेरिश में देखना है तो आप अपनी वॉच लिस्ट पे कलर भी बना सकते हो। फॉर एग्जांपल रिलायंस यहाँ पे मैंने रेड कलर सिलेक्ट किया और इसको मैंने ऐड कर दिया तो यहाँ पे रिलायंस रेड कलर में आ जाता है और इस पर क्लिक करते ही आपको red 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 Reliance को क्लिक करते ही आपको रिलायंस का चार्ट खुल जाता है। वेल, अब ख़ास बात TradeClue की क्या है वो देखते हैं। हमने एक चीज़ समझ ली, वॉच लिस्ट में स्टॉक कैसे ऐड करना चाहिए और कोई भी स्टॉक आपको चाहिए तो यहाँ पे आप टाइप करके तुरंत यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। सो, सारे एफ एन ओ के स्टॉक्स कवर करे गए, गए हैं TradeClue में। और सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ ये है कि अगर आपने स्टॉक खुद सिलेक्ट नहीं किया है या आपने अपनी वॉच लिस्ट में स्टॉक ऐड नहीं किया है तो यहाँ पे एक दूसरी वॉच लिस्ट भी है जिसे कहते हैं वॉल्यूम वॉच लिस्ट। तो वॉल्यूम वॉच लिस्ट में आपको बाय डिफ़ॉल्ट स्टॉक्स आ जाते हैं बाय द सिस्टम. तो सिस्टम ही आपको स्टॉक्स दे देता है। यहाँ पे आप देखोगे प्री मार्केट, मतलब मार्केट चालू होने से पहले ही आपको ये स्टॉक्स आ जाते हैं और इन स्टॉक्स पे आप फोकस कर सकते हैं जब मार्केट खुलेगा तभी। तो अभी हम यहाँ पे देखते हैं कि यहाँ पे सबसे पहले मैं पंद्रह मिनट का चार्ट लगा देता हूँ और इसके बाद प्री मार्केट में इस ये सारे स्टॉक्स आए हुए थे। तो इनमें से कौन से स्टॉक्स हैं जिसके अंदर मुझे ट्रेड करना है तो वहाँ पे आप पहले ही जाके आ, कुछ स्टॉक्स सिलेक्ट कर सकते हो और वो स्टॉक्स पे फोकस करना है जहाँ पे आपको रेड और ग्रीन बैंड दिखता है। तो फॉर एग्जांपल अगर ये स्टॉक्स जैसे टाटा कंज्यूमर ले लिया तो यहाँ पे मुझे कोई भी ग्रीन और रेड बैंड नहीं दिख रहा है तो मैं इस पे नहीं फोकस करूँगा। अब ले लेते हैं कॉनकॉर। कॉनकॉर में आप देखोगे तो मेरे को एक ग्रीन बैंड और रेड बैंड दिख रहा है और स्टॉक कल यहाँ पे क्लोज हुआ था तो मैं ये स्टॉक पे फोकस करना चाहूँगा राइट इन द मॉर्निंग. तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ हो गई कि मेरे वॉच लिस्ट में कॉनकॉर होना चाहिए और कॉनकॉर को मैंने ऐड कर लिया मेरे वॉच लिस्ट में। अब जब आप कॉनकॉर को देखते हो सबसे अच्छी बात ये हो जाती है कि मैं क्यों ये बैंड पे फोकस कर रहा हूँ, क्योंकि ये सिस्टम जनरेटेड बैंड्स हैं जहाँ पे support और resistance ऑटो प्लॉट हो जाते हैं। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि ये जोन में सबसे ज़्यादा बाइंग हुई हुई है कॉनकॉर में, आइदर बल्क डील हुई है या तो फिर हाईएस्ट वॉल्यूम हुआ है या तो फिर मेजर चेंज इन ओआई हुआ है। अब मोस्ट इम्पॉर्टेंटली इतना बड़े वॉल्यूम के साथ अगर यहाँ पे ग्रीन बॉक्सेस भी दिख रहे हैं आपको और ग्रीन बैंड भी दिख रहा है, सुबह की पहली पंद्रह मिनट की कैंडल अगर आप कॉनकॉर की देखोगे तो उसने ग्रीन बैंड को पियर्स करके और उसके नीचे जाके सस्टेन होने लग गया। अब पाँच मिनट में आ जाते हैं ताकि हमें और डिटेल में दिख जाए कि किस तरह से स्टॉक ने परफॉर्म किया। तो यहाँ से आप देख सकते हैं पाँच मिनट का कैंडल में ग्रीन बैंड के नीचे चला गया, उसके बाद और एक रेड कलर की कैंडल आई और मोस्ट इंपॉर्टेंटली यहाँ पे डॉटेड लाइंस आ गए।
अब ये डॉटेड लाइंस जो होते हैं, यहाँ पे रेड डॉट का मतलब है कि प्रेशर ऑन सेलिंग बहुत ज़्यादा है और ये OI डेटा से आता है। तो आपको जाके ऑप्शन चेन या OI डेटा भी देखने की ज़रूरत नहीं, क्योंकि ये चार्ट पे इस तरह के जब भी डॉटेड लाइन आते हैं तो आपको तुरंत पता चल जाता है अच्छा इस तरह के स्टॉक स्टॉक सिलेक्शन के बाद अगर मुझे ट्रेड लेना है, एग्जीक्यूशन में काफ़ी मदद हो जाता है, क्योंकि यहाँ पे सेलिंग प्रेशर बना हुआ है और आप ये स्टॉक को सेल के लिए फोकस कर रहे हैं। तो ये स्टॉक यहाँ पे वापस रिवर्स आता है ऊपर और इसके ऊपर सस्टेन भी नहीं कर पाता है और वापस नीचे चला जाता है। तो ये डॉटेड लाइन काफ़ी हेल्प करता है एग्जीक्यूशन पॉइंट ऑफ व्यू से। आपने एनालिसिस करी थी, एनालिसिस करी कि यार ग्रीन बैंड के नीचे जाएगा तो मैं सेल कर दूंगा, और उसके बाद आप देखो अगर रेड डॉटेड लाइन भी आ जाए तो आपको एक प्लस पॉइंट मिल जाता है फॉर सेलिंग पर्सपेक्टिव। तो इसी तरह से आपको इन स्टॉक्स में से ही आप स्टॉक्स चूज़ कर सकते हैं कि कौन से स्टॉक को आपको ट्रेड करना है। तो उसके बाद अगर एन एम डी सी, चोलाफिन, तो चोलाफिन में आप देखोगे तो काफ़ी करेक्शन हुआ हुआ है ये स्टॉक में, और उसके बाद आज जब चोलाफिन शार्प सेलिंग आई उसके बाद में स्टॉक नीचे गया, <clears throat> ग्रीन बैंड यहाँ पे ऑलरेडी प्रेजेंट था, तो स्टॉक ऑलरेडी करेक्टेड था, उसके साथ साथ ग्रीन बैंड भी यहाँ पे प्रेजेंट है और ग्रीन बैंड के बाद ही उसने देखो यहाँ पे बाउंस लेके और यहाँ पे ग्रीन डॉट भी आ गए। तो ग्रीन डॉट का मतलब है कि बाइंग प्रेशर बहुत अच्छा है ये पर्टिकुलर स्टॉक में, क्विक रिवर्सल यहाँ पे आ गया और उसके बाद आप देखोगे कि पूरे टाइम चोलाफिन अपसाइड में था, जहाँ पे banknifty आधा परसेंट डाउन है, फिर भी चोलाफिन जैसा स्टॉक ऑलमोस्ट एक से दो परसेंट ऊपर है निचले स्तर से। सो मोस्ट इंपॉर्टेंट ये हो जाता है कि आपको ये स्टॉक सिलेक्ट करने हैं जिसके अंदर ग्रीन या रेड बैंड है और उस हिसाब से आप फोकस कर सकते हो अपनी trading पे। तो इसे आप अपने वॉच लिस्ट में ऐड कर सकते हो। जैसे चोलाफिन अगर मुझे ट्रेड करना है तो मैं चोलाफिन <clears throat> अपने वॉच लिस्ट पे ऐड कर लूँगा और यहाँ पे आप वॉच लिस्ट में देख सकते हो कि मुझे चोलाफिन पे फोकस करना है, कॉनकॉर पे फोकस करना है, समझिए रिलायंस पे फोकस करना है। रिलायंस में भी आप देखें तो रेड बैंड ऑलरेडी था, रिलायंस ने यहाँ से चालू करी आ, अपनी जर्नी और यहाँ से शार्प सेलिंग आ गई, उसके बाद दो रेड डॉट आ गए, तो इसका मतलब सेलिंग प्रेशर ऑप्शन डेटा के थ्रू भी रिलायंस में बहुत ज़्यादा है और उसके बाद रिलायंस ऊपर आ ही नहीं पाया और कंटिन्यूस सेलिंग रिलायंस में रही। तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये हो गई कि आप अपने स्टॉक वॉच लिस्ट में ऐड कर सकते हो। वॉल्यूम वॉच लिस्ट जो है ये स्टॉक्स में अगर रेड और ग्रीन बैंड है उन पे आप फोकस कर सकते हो। अब अगर आपको वॉल्यूम वॉच लिस्ट में कोई ऐसा स्टॉक नहीं मिलता है जिसमें बैंड नहीं है तो आप एक काम कर सकते हो, आफ्टर मार्केट में भी जा सकते हो, वहाँ पे भी एक वॉल्यूम बजर दिया हुआ है उसको क्लिक करिए, रिवर्सल दिया हुआ है उसको क्लिक करिए। ये दोनों सेगमेंट में वॉल्यूम बजर और रिवर्सल में जो स्टॉक आए आप उन पे भी फोकस कर सकते हो। यहाँ आप देख सकते हो रिलायंस में रेड बैंड था ऑलरेडी <clears throat> और वहाँ से सेलिंग आई तो वहाँ पे आप ट्रेड कर सकते हो। तो इसको अगर मुझे वॉच लिस्ट में ऐड करना है तो रेड पे क्लिक कीजिए, प्लस साइन दबाइए और वॉच लिस्ट में ऐड हो जाता है। <clears throat> सेम वे में अगर मैं ONGC देखता हूँ तो वो भी रेड बैंड पे था, यहाँ से ऊपर गया और रेड बैंड से नीचे आ गया, सस्टेन नहीं कर पाया, रेड डॉटेड लाइंस भी आ गए, तो आप यहाँ पे ट्रेड ले सकते हैं <clears throat> इसका स्टॉप लॉस रख के। सो मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ यही हो जाती है कि आपको स्टॉप लॉस डिफाइन करना है रेड बैंड के ऊपर या ग्रीन बैंड के नीचे, और ट्रेड जैसे ही आप लेते हो तो आपका स्टॉप लॉस डिफाइंड है और आपका टारगेट अच्छी तरह से पूरा हो सकता है। सो रेड और ग्रीन बैंड काफ़ी मदद कर देते हैं। वो स्टॉक्स आप फोकस करिए जिसमें रेड और ग्रीन बैंड है। उसके साथ साथ अगर डॉटेड लाइन आ जाते हैं ड्यूरिंग लाइव मार्केट तो <clears throat> तो वो आपके ट्रेड ज़्यादातर सही जाने की उम्मीद भी फास्ट हो जाती है। तो इसके इस हिसाब से आप ये भी स्टॉक्स ढूंढ सकते हो जो आफ्टर मार्केट में मिलते हैं, वो स्टॉक्स जो नियर रेड बैंड और ग्रीन बैंड है। अब यहाँ पे देखें तो सन फार्मा में रेड बैंड बहुत ही दूर है और सन फार्मा यहाँ पे जाके आ, आ, कल बंद हुआ था, तो हमें इस पे फोकस नहीं करना है। हमें ऐसे स्टॉक्स ढूंढने जिनकी क्लोजिंग रेड या ग्रीन बैंड के नियर है। तो यहाँ आप देख सकते हैं रिलायंस बहुत ही रेड बैंड के नियर में है, तो रिलायंस में फोकस करना है। ONGC का क्लोजिंग भी रेड बैंड पर ही हुआ था, तो इस पर मुझे फोकस करना है। तो इस तरह से आप स्टॉक्स ढूंढ सकते हो। जैसे L&T स्टॉक ऑलरेडी यहाँ पे था, ग्रीन बैंड के नीचे नहीं था, बट एक चीज़ देख सकते हैं कि आज पूरे दिन जैसे ही L&T में सेलिंग आई उसके बाद एक अच्छा support बनाया ग्रीन बैंड के जोन में। तो इसी तरह से ग्रीन और रेड बैंड आपको हेल्प कर सकते हैं। तो L&T में जैसे आपको बाय करना है तो बाय के लिए आपने ऐड कर दिया वॉच लिस्ट में। ICICI को भी देखें तो काफ़ी अप मूव आया ICICI में, रेड बैंड पे क्लोज किया, तो आप आज सुबह से ही ICICI पे फोकस कर सकते हैं। सेम वे आपने देखा कि स्पाइक कैंडल आ गए, दो रेड डॉटेड लाइंस आ गए, तो आप यहाँ पे ICICI बैंक सेल कर सकते हो, यहाँ पे स्टॉप लॉस रख के, और तुरंत ही आप देखोगे तो शार्प सेलिंग आ गई ICICI बैंक में। तो मेरा कहना यह है कि आपको सबसे पहले ये देखना है कि लाइव मार्केट में वॉल्यूम वॉच लिस्ट, इसमें से आप स्टॉक्स निकाल सकते हैं जिसमें भी रेड और ग्रीन बैंड पे स्टॉक्स आए हैं। उसके साथ साथ आफ्टर मार्केट में रिवर्सल और वॉल्यूम बजर, इनको आप सिलेक्ट कर लीजिए, और जैसे ही आप सिलेक्ट करते हो तो यहाँ से आपको स्टॉक्स मिल जाते हैं। काफ़ी स्टॉक्स होते हैं, पर ये स्टॉक्स फोकस करिए जहाँ पे रेड और ग्रीन बैंड हो। यहाँ पे आप देखोगे तो कंटिन्यूस APL अपोलो में फॉल आते जा रहा है। आज सुबह भी उसमें शार्प फॉल आया, बट यहाँ पे क्या हुआ, ग्रीन बैंड आ गया। और ग्रीन बैंड के आते ही सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि ग्रीन डॉटेड लाइंस भी यहाँ पे आ गए। अगर आप देखोगे यहाँ पे दो ग्रीन डॉटेड लाइन का मतलब है कि यहाँ पे आप बाइंग कर सकते हो, ये स्टॉप लॉस रखे और आप अपना टारगेट पूरा कर सकते हो। वेल, अगर सेलिंग हो रही है या साइडवेज जा रहा है तो आप स्टॉक से एग्जिट भी कर सकते हो। पर मेन चीज़ यही हो जाती है कि जो स्टॉक में ग्रीन और रेड बैंड है उन पे फोकस करिए। उसके साथ साथ अगर रेड और ग्रीन डॉट आ जाते हैं ड्यूरिंग लाइव मार्केट तो आपको एक पॉजिटिव पॉइंटर मिल जाता है ट्रेड करने के लिए। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ हो जाती है कि आप फोकस कर सकते हैं कि आपका स्टॉप लॉस आपको किस तरह से रखना है। तो अब आ जाते हैं तीसरे फीचर के ऊपर, जो आपको वॉच लिस्ट खुद की बनानी है तो लाइव मार्केट में आप ऐड कर सकते हैं, या तो फिर वॉल्यूम वॉल्यूम स्टॉक्स ऑलरेडी आपको मिल जाते हैं, या तो आफ्टर मार्केट से भी आप स्टॉक्स ला सकते हैं और वॉच लिस्ट में ऐड कर सकते हैं। अब आ जाते हैं इंडेक्स trading पे। जो लोग trading करते हैं इंडेक्स में, जैसे banknifty या nifty, तो आप देख सकते हैं कि आज सुबह banknifty यहाँ से उसने शुरुआत करी और banknifty यहाँ से जो सेलिंग प्रेशर आया banknifty में वो फिर से वापस ऊपर गया और शार्प सेलिंग आ गई। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो आज banknifty की है वो ये है कि इंडेक्स अगर आप ट्रेड करते हो तो डॉटेड लाइन बहुत ही इंपॉर्टेंट है इंडेक्स के लिए। यहाँ पे दो रेड डॉटेड लाइन आ गई और इसके ऊपर सस्टेन नहीं कर पाए। यहाँ पे सुबह की सेलिंग ऊपर आया, फिर से सेलिंग, तो दो बार सेलिंग आई, प्राइस नीचे चला गया और उसके बाद आप देखोगे वन वे फॉल आया। सबसे अच्छी चीज़ ये है कि यहाँ पे जब भी फॉल आया तो यहाँ पे अब ग्रीन डॉट आ गए, ग्रीन डॉट पे ही उसने अच्छा एक रिवर्सल पॉइंटर बनाया और काफ़ी टाइम तक वो ग्रीन डॉट के जोन से ऊपर ही रहा और बाद में एक डिप और आया जहाँ से अब थोड़ा रिवर्सल आ रहा है। पर सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये हो जाती है कि ये ग्रीन डॉट और जो रेड डॉट है ये आपको हेल्प करेंगे इंडेक्स trading पे। तो nifty और banknifty अगर आप ट्रेड करते हैं तो आप फोकस करिए कि अगर स्टॉक डाउनवर्ड मूव में है और रेड डॉटेड लाइन भी आया है तो वहाँ पे आप इंडेक्स के ट्रेड लोगे तो काफ़ी अच्छे प्रॉफिट्स आपको मिल सकते हैं। बट मोस्ट इंपॉर्टेंट ये रहता है कि अगर वो एक बार टेस्ट करके नीचे जाता है तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। एक बार यहाँ से ऐसे टेस्ट करके ऊपर जाता है तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, और ताकि आपका स्टॉप लॉस डिफाइन हो जाए। सारे इंडेक्स में अगर आप nifty banknifty कोई भी इंडेक्स ट्रेड करते हैं तो स्टॉप लॉस लगाना बहुत ही ज़रूरी है। उसके साथ साथ राइट हैंड साइड में एक पैनल है जिसमें आपको स्टॉक टू फोकस भी दिया जाता है, जिसमें हम खुद जो सिस्टम बता रहा है कि कौन से स्टॉक पे फोकस करना चाहिए। जैसे आज सुबह उसने मन्नपुरम सेल के लिए दिया था तो इसको भी हम वॉच लिस्ट में ऐड कर लेते हैं। ये आ जाते हैं स्टॉक्स, ये रॉकेट का जो सिंबल है उसको आप क्लिक करोगे तो स्टॉक टू फोकस आ जाता है और अभी ये मेरे वॉच लिस्ट में ऐड हो गया। तो यहाँ पे वॉच लिस्ट में मन्नपुरम है और देखते हैं मन्नपुरम में क्या हुआ। शार्प सेलिंग सुबह सुबह ही मन्नपुरम में आ गई। उसके बाद यहाँ पे डॉटेड लाइंस और आ गए रेड, उसके बाद उसके बाद वन वे फॉल आया मन्नपुरम में। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट यही चीज़ है कि आपको स्टॉक्स ऑलरेडी सिस्टम दे सकता है, वॉल्यूम की वॉच लिस्ट है उसमें स्टॉक्स आ जाते हैं। उसके अलावा लाइव मार्केट में आपको वॉल्यूम के थ्रू के अलावा भी आप अपने स्टॉक्स ऐड कर सकते हैं और आफ्टर मार्केट में आप रिवर्सल और वॉल्यूम बजर के थ्रू भी वो स्टॉक्स ले सकते हैं जिसमें रेड और ग्रीन बैंड है। और तीसरे तरह से स्टॉक आपको ऐड करना है तो stock to focus daily system एक या दो स्टॉक देता है जिस पे आप फोकस कर सकते हो by adding it to your watch list. तो वॉच लिस्ट में ऐड करके इस तरह से आप ट्रेड कर सकते हैं। इंडेक्स ट्रेड कर रहे हो तो nifty और banknifty में आप ट्रेड कर सकते हो। मोस्ट इंपॉर्टेंट यही है कि आप nifty और banknifty में अगर ट्रेड करना चाहते हो तो डॉटेड लाइन पे थोड़ा ज़्यादा फोकस करें, क्योंकि डॉटेड लाइन जैसे ही आती है तो उस पर आप फोकस कर सकते हो कि कहाँ पे आपको सेल ट्रेड लेना है या कहाँ पे आपको बाय ट्रेड लेना है, तो वो सबसे इम्पोर्टेंट हो जाता है।
वेल, ये था एक वॉक थ्रू ऑफ TradeClue और आप और एक्सप्लोर कर सकते हो TradeClue से। और मोस्ट इम्पॉर्टेंटली आप मेक श्योर करें कि WhatsApp से आप जुड़ जाएं। तो जैसे ही आप लॉग आउट करोगे तो फिर से आपको एक ये WhatsApp का सिंबल दिया हुआ रहता है जहाँ पे आप क्लिक करके WhatsApp ग्रुप में ऐड हो सकते हैं। अ, सारे लाइव अपडेट्स WhatsApp में दिए जाते हैं और अगर आपको कोई भी परेशानी होती है तो आप डायरेक्टली कॉल भी कर सकते हैं या ईमेल भी कर सकते हैं अ, हमारे support स्टाफ को, ताकि वो आपकी अ, मदद कर सकें टाइम टू टाइम। तो आई होप आप <clears throat> TradeClue यूज़ करेंगे। स्पेसिफिकली फ़ायदा क्या है TradeClue का, क्योंकि कोई भी स्टॉक्स में red band, green band, red box, green box या red dotted line live market में नहीं मिलते हैं। तो इसी को हमने डिज़ाइन किया है कि अ, का trading काफ़ी सिंप्लीफाई हो जाए और जैसे ही मैं ट्रेड लूँ तो मेरा एग्जीक्यूशन और भी इम्प्रूव हो जाए थ्रू डॉटेड लाइन और मैं स्टॉप लॉस लगा के अ, अच्छी तरह से ट्रेड कर सकूँ एक प्रोफेशनल ट्रेडर की तरह। सो आई होप आपको TradeClue पसंद आएगा और अ, जैसे ही आप इसका डेमो लोगे या उसका प्रीमियम सब्सक्रिप्शन करोगे तो यूज़ करने के बाद आपको लगेगा कि अ, कोई चीज़ मिली है जिसमें आपका एनालिसिस काफ़ी सॉल्व हो जाता है और आपको खाली फोकस करना होता है एग्जीक्यूशन की तरफ। So thank you very much and thank you once again for choosing TradeClue.